हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक टू आलम की रिप्टो देर फ्रेंड्स आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है इसलिए के इस वीडियो के अंदर मैं आपको पांच ऐसे कौन बताने वाला हूं जो कौन काफी डिप के अंदर है काफी अंडर वैलूड है लेकिन इनक कोईन आसानी के साथ 100 तका प्रोफिट दे सकते हैं तो इस कोईन को मैं आपको शोट के अंदर सिर्फ नाम बता देता हूं बाकि इनमें से हर कोईन के बारे में आपको रिसार्च करना है और रिसार्च करने के बार आपको क्या लगता है क्या यह कोईन 100 तका प्रोफिट दे सकता है या नहीं देज सकता है इसके बार को कॉमेट पॉस के दर जरूर मुंशन करना है ताके और लोगों का और दोस्तों का फाइदा हो सके जहां तक मैं इन के बारे में रिसर्च किया है डिफिनेटली ये सारे के सारे फॉंडडमेंटल स्ट्रोंग कोईन हैं मदबूत कोईन है लेकिन इनके मारके का इपिरल काफी कम है इसलिए मुझे लगता है कि यह हंड़ेस्ता का प्रॉफिक मिल सकता है आपको क्या लगता है आपको अपनी रायज जरूर देना है यह जो पांच कोईन है इन पांचों कोईन में से जो चौथ से खास है और उनके अंदर इतना पोटेंशल है कि वह कोईन यह हंड़ेस्त नहीं मेरके मेरा दिल यह काता है कि यह थाउजन एक्स तका भी परॉफिट दे सकता है तो चौथे नंबर किया जो कोईन बताने वाला हूं उसको जरूर सुनिएगा अच्छी तरीके से मैं इसके एक गुजारिश यह करूंगा कि वीडियो को पूरा देखा करें ताकि कोई बात मिस नहों पाए और पूरे जर्टारे के साथ जब आप जाएंगे तो आप काफी चीजे देखने को मिल सकती है चले वीडियो को शुरू करते हैं जानते हैं कि पहला कौईन कौन सा है जो हमें 100 अस्ता का प्रॉफित दे सकता है जो सबसे पहला कोईन उसका नाम है CEEK ठीक है यनि सी कोईन इसी दरी आप सार्च करेंगे CEEK सीक और इसको यह क्या करता है इसके बारे में डिटेश दनना चाहते हैं तो आप इसके बारे में रिसार्च करें इसलिए के क्रिप्टो मार्क मार्केट है इसमें प्रॉफित भी हो सकता है लॉस्पी हो सकता है इसलिए किसी भी कोईन के अंदर इंट्री करने से पहले पहले उसकी पुरी जानकारी होना जरूरी है तो सीक एक हंड़ेट एक्स जियम है जो काफी डिप के अंदर है और इसके पोटेंश का ज्यादा है द प्रोनोंसेशन हो थोड़ा सा में दिशोतने चींशी नहीं है तो रेलियो या रालियो जो भी आपड़ सकते हैं यह कोईन भी च्छोटा सा ज्यम है लेकिन पोटेंश काफी जादा इसके अंदर है और इसके टिप काफी चतरे के समवर कर रही है तो यह से यह कोईन यह अलिफ या अल्फ कुझो यह पर सकते हैं उसके पास जेड़ इ-आर ओठीक है अलिफ जीरो या अल्फ जीरो जो भी कह सकते हैं यह भी एक अंदर एक सद्च जिर्म है लो मार्किर कैपिटर है बहुत ही चोटी मार्किर कैपिटर है लेकिन पोटेंश काफी ज़ादा है इस कोई पर भी आपकी निगाहे होनी चाहिए चौत्हा जो कौई नहीं जिसके बार मैं आपको बतलाया था कि इन में से सबसे फेवरेट है और सबसे ज़्यादा मुझे लगता है मेरा लिसाच यह कहता है और मुझे मेरा दिल यह कहता है कि यह coin 1000 एक सता का परफिल दे सकता है इस coin का नाम क्या है यह काफी highlight coin है इस coin के पर अपने निगाहें जरूर्ज मागे के रखे रखेगा और इसके बारे में जरूर रिसाच किजिएगा इसका नाम है कास्पा के एस पी एक कास्पा ठीक है तो कास्पा क्वाइड डेफिनेट्ली अच्छा परफॉर्म कर सकता है इसलिए कि इसकी बैकिंग बहुत जबरदास्त है और जो इसका यूज केस है वो काफी अनुखाया निराला है आप जरू कमेट कर परताजिएगा कि क्या चीज जो इसे एक जूनिक बनाती है और एक सबसे जो खास बनाती है यह क्या हो सकती है आखर जो कौइन पांट है उसका नाम है चेंज फाइनेंस सी एच ए आई अन जी ए चेंज फाइनेंस F I N A N C Finance ये भी एक छोटा सा जियम है छोटा सा कोई है लेकिन पोटेंशल काफी जाता है और ये सारे के सारे कोई 100 असता का प्रफित दे सकते हैं तो ये है एक छोटी सी वीडियो I hope कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी पसंद आज होगी थांक्स पर वाच्छी इस वीडियो